सभी विद्यार्थियों को नमस्कार। एक बार अपने ग्रुपों में इस वीडियो को जरूर शेयर करना। आज का जो क्वेश्चन है ये भी कई क्वेश्चनों पर भारी पड़ेगा। आने वाले एग्जाम में यहां से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और जो ये क्वेश्चन है ना, फेवरेट क्वेश्चन है जो मेरा, गुंगोरोडू, गुंगोरोडू, ये तो मिलेगा ही मिलेगा आपको हर पेपर में। तो रोटू व गुंगेलाब संरक्षित क्षेत्र निम्न में से किस जिले में स्थित है? झुंझुनू में, जालोर में, बारां में या नागौर में? रोटू व गुंगेलाब, तो इसका सही आंसर है नागौर। संरक्षित क्षेत्र नागौर के अंदर है। नागौर में कौन सा है? रोटू। नागौर में कौन सा है? रोटू। और इस रोटू की जो खास विशेषता है वो है कि Rajasthan का सबसे छोटा, Rajasthan का सबसे छोटा संरक्षित क्षेत्र है ये। अब आप कहोगे कि सर छोटा ये तो बड़ा भी बता दो फिर कौन सा है? बिल्कुल बताएंगे। Rajasthan का सबसे छोटा रोटू, बड़ा शाहबाद के जंगल, शाहबाद के जंगल, ये सबसे बड़ा संरक्षित क्षेत्र है। सबसे बड़ा संरक्षित क्षेत्र है शाहबाद के जंगल। सबसे छोटा है रोटू। और अगर कोई पूछ ले नवीन, नवीन संरक्षित क्षेत्र तो रणखार, सबसे नवीन पूछे तो रणखार गांव जालोर, रणखार, जो रणखार है, रणखार, रणखार गांव संरक्षित क्षेत्र, ये सबसे नवीन संरक्षित क्षेत्र है। और यहां सर्वाधिक संरक्षित क्षेत्र, सर्वाधिक संरक्षित क्षेत्र जिला अगर पूछे तो कौन सा हो जाएगा? झुंझुनू। कुल कितने? सोलह। नया बताओ कौन सा है? तो सबसे नवीन तो हो गया रणखार। अब कोई दे कि बताओ Rajasthan का सबसे प्राचीन बताओ, बीसलपुर टोंक है। सबसे प्राचीन बताओ तो बीसलपुर टोंक याद रखिएगा, बीसलपुर टोंक ये तो है सबसे प्राचीन। और रणखार जालोर ये है सबसे नवीन, रणखार जालोर ये है सबसे नवीन, रणखार जालोर तो सबसे नवीन और बीसलपुर है सबसे प्राचीन। बीसलपुर कुल सोलह है, मैं आपको नाम बता रहा हूं, बस पढ़ते चलो याद हो जाएगा। बीसलपुर आपको पता है एक सबसे बड़ी पेयजल परियोजना टोंक में है। अपने बोलते हैं ना कि ऊंट अनुसंधान केंद्र जोहड़ बीड़ बीकानेर, ऊंट अनुसंधान केंद्र जोहड़ बीड़ बीकानेर, लो याद हो गया।
सुंडा माता जालोर, सुंडा माता जालोर है ना, Rajasthan का पहला रोपवे सुंडा माता पर्वत भीनमाल जालोर, कामपुरा। गुड्डा बिश्नोई जोधपुर, गुड्डा बिश्नोई जोधपुर, गुड्डा बिश्नोई कहाँ है? जोधपुर। बोलते हैं ना कि खेजड़ली आंदोलन हुआ, खेजड़ली गांव में, खेजड़ली गांव को गुड्डा बिश्नोई गांव बोलते थे, जोड़ना ही तो है। साकंभरी सीकर झुंझुनू में है, साकंभरी सीकर झुंझुनू याद रखो। बीड़ शेखावाटी में घास का मैदान बीड़ कहलाता है, शेखावाटी में घास का मैदान बीड़ कहलाता है, लेकिन बीड़ है कहाँ? झुंझुनू में है। बीड़ कहाँ है? झुंझुनू में है। गुंगो रोडू नागौर में है, गुंगो रोडू नागौर में है, गुंगो रोडू नागौर में। अब कोई रट्टा थोड़ी मारना है, अब आपको पता है बिसलपुर टोंक में है, ये बिसलपुर कहाँ है? तो बिसलपुर टोंक में है। जोहड़ बीड़ तो बीकानेर में है, जोहड़ बीड़ तो बीकानेर में है, बिसलपुर तो टोंक में है। सुंडा माता कहाँ है? जालोर में है। गुड्डा बिश्नोई जोधपुर में, साकंबरी सीकर झुंझुनू में, बीड़ झुंझुनू में, गुंगो रोडू नागौर में। उमेदगंज, उमेदगंज कोटा में है, उमेदगंज कोटा में है। जवाई तो पाली में है, चाहे एक जवाई हो और चाहे सेकंड जवाई हो, जवाई तो पाली में है। अपने बोलते हैं ना, बांध याद करते हैं, हेमा का जवाई पाली में, हेमावास और जवाई बांध पाली में, ऐसे याद रखो। बंसील खेतड़ी से बागोर हो चाहिए, दोनों दोनों ही कहाँ पर है? बंसील खेतड़ी, बंसील खेतड़ी बागोर वाला भी झुंझुनू में, ये भी झुंझुनू में, तो ये दोनों ही कहाँ पर है? झुंझुनू में है, ऐसे याद रख लो। मनसा माता, मनसा माता आपसे पूछे कि मनसा माता संरक्षित क्षेत्र झुंझुनू में है, मनसा माता संरक्षित क्षेत्र झुंझुनू में है। शाहबाद के जंगल तो बारां में है और रणखार तो जालोर में है, रणखार तो जालोर में है, रणखार तो जालोर में है। रणखार पूछे तो जालोर में। सबसे प्राचीन बिसलपुर है, नवीन रणखार है। बड़ा कौन सा है? शाहबाद के जंगल है। कुल कितने संरक्षित क्षेत्र हैं? आपसे पूछे कुल बताओ, कुल कितने संरक्षित क्षेत्र हैं? तो कुल संरक्षित क्षेत्र तो कितने हैं? तो कुल संरक्षित क्षेत्र सोलह है, कुल संरक्षित क्षेत्र सोलह है। सबसे ज्यादा तो झुंझुनू में है। नया तो रणखार है, पुराना तो बिसलपुर है, पुराना तो बिसलपुर है, बड़ा तो शाहबाद है। गुंगो रोडू नागौर में, गुंगो रोडू नागौर में, ये जरूर याद रख लेना कि गुंगो रोडू नागौर में है। तो अभ्यारण्य में ये जो संरक्षित क्षेत्र है इनके ऊपर सौ परसेंट क्वेश्चन आता है। संरक्षित क्षेत्रों के ऊपर क्वेश्चन आता ही आता है, वो संरक्षित पूछ ले या कंजर्वेशन पूछ ले, संरक्षित पूछ ले या कंजर्वेशन पूछ ले, तो बस याद जरूर रख लेना, अपना काम चल जाएगा। इतने से एक पर्सन, कभी कभी अच्छी किस्मत हो तो दो दो क्वेश्चन मिलते हैं। एक बार ले लीजिए स्क्रीनशॉट और कर दीजिए ग्रुपों में शेयर। अगर अच्छा लग रहा हो ये एक नंबर से लेकर यहाँ तक चौंतीस वीडियो जरूर देख लेना, है ना, जितनी मैंने प्लेलिस्ट बनी हुई है। और शाम को दस बजे की क्लास जरूर लगाना। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।